नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel digital Gurudev पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना, जिसमें कि स्नातक पास जो भी छात्राएं हैं उनको जो है पचास हज़ार रुपये जो है सरकार देने की यहाँ पर बात कर रही है और इसके लिए जो है ऑनलाइन की प्रक्रिया बिल्कुल शुरू हो गई है। और इसमें जो है यहाँ पर छात्रों का बहुत ज़्यादा कमेंट्स है कि मेरा जो है लिस्ट में नाम ही नहीं है, नाम कैसे चेक करना है, या फिर जिन लोगों का नाम नहीं है उसकी सच्चाई क्या है कि उनका नाम क्यों नहीं है और इसके लिए उनको क्या करना होगा। तो आज इसी टॉपिक पे बात करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले तो आप यहाँ पर मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना के ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाइएगा। अगर आपको लिंक नहीं मिला है तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा करके आप डायरेक्ट यहाँ पर आ सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पर जो है लिस्ट देखने के लिए सबसे पहले क्या करेंगे, आप होम पेज पर यहाँ पर क्लिक कर देंगे। होम पेज पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर रिपोर्ट का जो ऑप्शन है, इसमें आप देखेंगे कि लिस्ट ऑफ eligible स्टूडेंट यहाँ पर जो नीचे वाला दिखाई देगा, इसी में आपको क्लिक करके अपना जो भी लिस्ट है आपका वो यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। इसके लिए सबसे पहले अपना यूनिवर्सिटी name आप देख सकते हैं यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पर ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी कर लेता हूँ। उसके बाद जो भी कॉलेज है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर गलती क्या होता है कि देख लीजिए ये कॉलेज जो टाइप है तो आपको पहले पता करना होगा कि आपका कॉलेज किस टाइप का है, कंस्टिट्यूएंट है, अफिलिएटेड है या फिर माइनॉरिटी है या फिर गवर्नमेंट कॉलेज है। तो ज़्यादातर तो कंस्टिट्यूएंट और एफिलिएटेड ही होता है, ठीक है। तो वही आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। जो कंस्टिट्यूएंट होगा कंस्टिट्यूएंट करेंगे, जिनका एफिलिएटेड होगा एफिलिएटेड करेंगे। उसके बाद एकेडमिक सेशन आपको चुनना है कि किस सेशन में आपने पास आउट किया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत सारा सेशन है, सत्रह से बीस भी है, सत्रह से इक्कीस भी है, सत्रह से बाईस भी है, अठारह से इक्कीस है, अठारह से बाईस है और देख सकते हैं आप उन्नीस से बाईस भी है, ठीक है। तो आपका जिस सेशन में आप पास किए होंगे आप वही सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर जैसे उन्नीस से बाईस सेशन में, अठारह से इक्कीस में, मैं यहाँ पर बताना चाहूँगा अधिकतर इसमें जो लिस्ट है ये जो है अठारह से इक्कीस वाले का है। तो अठारह से इक्कीस वाले जो भी स्टूडेंट है उन सभी का नाम है, ठीक है। आप जैसे अठारह से इक्कीस में सेलेक्ट कर लिया, उसके बाद यहाँ पर सर्च कर देंगे तो आप देखेंगे कि जो भी स्टूडेंट होगा उनका यहाँ पर लिस्ट खुल जाएगा, ठीक है। ऐसे करके आप देख सकते हैं बीस बीस स्टूडेंट का नाम है। ऐसे करके आप जो है बढ़ा करके चेक कर लेंगे अपना नाम। नाम चेक करने के लिए सबसे पहले आप देखेंगे तो ये जो है अल्फ़ाबेट के रूप में यहाँ पर दिया गया है। तो आप जो है इस तरह से आप देख लेंगे कि किस तरह के अल्फ़ाबेट से आपका नाम शुरू होता है, उस हिसाब से यहाँ पर आप जो है यहाँ पर लिस्ट नंबर चुन लेंगे, ठीक है। और अब हम बात करना चाहते हैं कि यहाँ पर आप देखेंगे एकेडमिक सेशन अगर हम उन्नीस से बाईस के लिए यहाँ पर अगर सर्च करें तो आप देखेंगे कि यहाँ पर नो रिकॉर्ड फाउंड बताएगा, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं कहना चाहता हूँ कि 19 से 22 सेशन हो या फिर 18 से 21 सेशन हो, यहाँ पर सेशन से मतलब नहीं है। यहाँ पर मैं बताना चाहता हूँ कि आप लोगों का एक डेट दिया गया है, उससे पहले जिनका भी रिजल्ट प्रकाशित हुआ है उनका जो है बिल्कुल इसमें नाम है। अब वो कौन सा डेट है तो चलिए हम बैक करके जो भी होम पेज पर थे वहीं पर चले आते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेन जो डिफ़ॉल्ट पेज था इसी डिफ़ॉल्ट पेज पर आ गए हैं। और यहाँ पर आने के बाद आप सिंपली देख सकते हैं कि अप्लाई ऑनलाइन के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं किन किन को ऑप्शन दिया गया है। तो आप देखेंगे कि रिजल्ट पब्लिकेशन बिटवीन एक चार दो हज़ार इक्कीस से इकतीस दस दो हज़ार बाईस तक, यानी इकतीस दस दो हज़ार बाईस के अंदर में अगर आपका रिजल्ट आया है और एक चार दो हज़ार इक्कीस के बाद, तब आप इसमें जो है इस पोर्टल से अप्लाई करेंगे, उन्हीं का नाम जो है इस लिस्ट में होगा। अगर इसके बाद आपका रिजल्ट पब्लिकेशन हुआ है, जैसे कि 19 से 22 सेशन वाले कई जो है यूनिवर्सिटीज़ में इकतीस दस दो हज़ार बाईस के बाद जो है थर्ड पार्ट का रिजल्ट आया है, तो उनका नाम जो है इस लिस्ट में नहीं होगा, ठीक है। इनके लिए जब आगे पोर्टल तैयार किया जाएगा या फिर इसी पोर्टल पर जब ऑनलाइन अप्लाई करने का डेट आएगा तो मैं वीडियो बना के बता दूंगा। और एक और कारण हो सकता है, अगर नाम आपका नहीं है लिस्ट में तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि स्टूडेंट ऑफ VKSU और आरा, इग्नू और TMU और Bhagalpur can't register now since their respective, इसके बाद नहीं दिख रहा है तो हम यहाँ पर क्लिक करेंगे और इसके बाद क्लिक करने के बाद यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं क्या है total. Student of VKSU, Ara, IGNOU, TMU, Bhagalpur can't register now since their respective universities have not uploaded complete result. यानी कि uh, ये जो जितने भी यहाँ पर देख सकते हैं, जितना यहाँ पर लिखा गया यूनिवर्सिटीज, वो जो है कंप्लीट रिजल्ट अभी तक नहीं दे पाए हैं, तो इसलिए उनका नाम हो सकता है कि इस लिस्ट में नहीं हो। तो इन लोगों तो को तो खास करके वेट करना ही है। और अगर आप दूसरे यूनिवर्सिटीज़ से हैं और आप 19 से 22 सेशन में पास किए हैं या फिर 18 से 21 में पास किए हैं, लेकिन आपका रिजल्ट अगर इसके इसके बीच के बीच में नहीं आया है तो आपका जो है नाम उसमें नहीं होगा, ठीक है। इसके लिए आपको वेट करना होगा, जब अगला पोर्टल तैयार होगा तो आपका नाम बिल्कुल आ जाएगा। हालांकि इसके और इसके बीच में भी रिजल्ट जारी हुआ है लेकिन आपका नाम नहीं है, तो मैं यहाँ पर सजेस्ट करना चाहूँगा कि आप जो है एक महीना वेट कर लीजिए। अगर उसके बाद भी आपका नाम नहीं जोड़ा जाता है तब आप जो है उस यूनिवर्सिटीज़ में जाइए और अपना ये जो है प्रॉब्लम बताइए, ठीक है। अब बात कर लें कि लास्ट डेट का, तो देखिए इसका कोई भी लास्ट डेट नहीं है, आप जब चाहें ऑनलाइन कर सकते हैं, अभी से एक साल दो साल बाद भी कर सकते हैं। तो इसके लिए घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है कि मेरा नाम नहीं है, मेरा नाम कैसे आएगा। तो देखिए इसके बीच में रिजल्ट है तो बिल्कुल आ जाएगा आपका नाम, अगर नहीं है तो आप लोग वेट कीजिए, आपका नाम बिल्कुल जुड़ जाएगा। और इस यूनिवर्सिटी से जो भी है थोड़ा उनको तो वेट करना ही होगा, चूँकि लिखा ही है इसमें, ठीक है। तो आशा करते हैं आप इस बात को समझ गए होंगे कि आपका नाम अगर नहीं है तो आपको क्या करना है, तो आपको वेट करना है बिल्कुल, ठीक है। अगर फिर भी नाम नहीं है तो आपको जो है अपने यूनिवर्सिटीज़ में मिलना है। तो चलिए मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक आप हमारे चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।